Radhe Krishna, let's talk home में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम बना रहे हैं maddur vada. ये साउथ इंडियन रेसिपी है। जैसे हम सांभर वड़ा या बनाते हैं ऐसे ही maddur vada बनता है। तो आइए फ्रेंड्स, आज हम maddur vada बनाते हैं। ये चावल का आटा है 1 कप, मैदा है आधा कप, सूजी है 1/4 कप और घी मोयन के लिए। घी 1/3 के करीब है, आप थोड़ा सा कम ज़्यादा कर सकते हैं। ये मैंने सफ़ेद तिल हैं जो मैं इसमें डाल रही हूँ, हरी मिर्च, हरा धनिया, कुछ करी लीव्स हैं जो मैं इसके साथ डाल दिया है, जिसे आप कड़ी पत्ता भी कहते हैं। ये चिली फ्लेक्स हैं, स्वाद अनुसार नमक। अब आप इसे अच्छे से गूंद लीजिए। फ्रेंड्स, ये मैं जीरा डालना भूल गई थी, ये मैं थोड़ा सा जीरा भी डाल रही हूँ और थोड़ा सा अजवाइन, ये आप ध्यान रखिएगा। और इसको थोड़ा थोड़ा पानी डाल के एक टाइट सा डो बनाना है। देखिए फ्रेंड्स, ये हमारा डो बिल्कुल तैयार हो गया है। ना तो ये बहुत सख्त है ना ही बहुत लूज़ है। ये बिल्कुल परफेक्ट हमारा गूंदा है। और हम इसको 10 मिनट के लिए ढक के रख देते हैं। हमने एक गैस पर ऑयल गरम करना रख दिया है। अब हम इसे डीप फ्राई करेंगे। इसे हम डीप फ्राई करेंगे। तो आइए फ्रेंड्स हमें 10 मिनट हो गए हैं हमारे फ्लावर को। अब हम इसकी छोटी छोटी लोइयां बना लेते हैं। फ्रेंड्स, ये बिल्कुल झटपट बनने वाला नाश्ता है। इसको आप कभी भी बना सकते हैं। आप शाम के नाश्ते में खाइए, सुबह के नाश्ते में खाइए। ये बहुत खाने में बहुत टेस्टी होता है। और ये हम छोटी छोटी लोइयां हम और छोटी बॉल्स हम इसके तैयार करेंगे। आप इसको रफली बना लीजिए क्योंकि हमें ये पतला पतला इसको बेलना है। ये देखिए, मैं आपको साइज़, परफेक्ट साइज़ दिखाती हूँ इसका कि आप इतनी छोटी छोटी ऐसे बॉल्स बनाइए। देखिए कि मैं आपको साइज़ दिखाती हूँ। ये देखिए, आप बिल्कुल छोटी छोटी बॉल जैसा साइज़ बनाइए।
देखिए अब हमारा ये बॉल तैयार हो गए हैं और अब हम आपको इसका बेलना सिखाते हैं। ये हमने जो कढ़ाई में तेल गरम किया है, अब इसको हमें मीडियम गरम रखना है, हमें कोई बहुत तेज़ नहीं रखना है। इसको आप ऐसे पलटिए, आप इसको दबा दबा के, आप कोई भी, ज़रूरी नहीं है आप फॉइल पेपर ही लें, आप कोई पॉलीथीन ले सकते हैं, कुछ भी ले सकते हैं जो आपको इजी लगे। ये देखिए, ये मैंने बिल्कुल पतला पतला बेल लिया है और इसके बीच में हमें ऐसे होल करना है। ये देखिए, ये मैंने ऐसे इसके बीच में होल कर दिया है। जैसे हम सांभर हम बड़ा बनाते हैं, हमें ऐसे ही होल करना है। आप अगर होल करना ना चाहें तो आप विदाउट होल के भी बना सकते हैं, मगर इसका लुक थोड़ा बढ़ जाता है। ये देखिए, ये इस तरीके से आपके बनेंगे। ये देखिए, आपको सभी इसी तरीके से बना के आप तैयार कर लेंगे। तो आइए अब हम इसको बना के सब तैयार कर लें। देखिए फ्रेंड्स, हमारे सब maddur vada बनकर तैयार हो गए हैं। अब हम इनको डीप फ्राई करेंगे। तो अब हम इन्हें शुरू करते हैं। ये हमारा मीडियम गर्म ऑयल हो गया है, बहुत तेज़ नहीं रखना है क्योंकि ये थोड़ा क्रिस्पी होता है, तो मंदी मंदी गैस में आपको धीमी गैस में ही को तलना है। ये देखिए, ये मैं आपको तल के दिखा रही हूँ। मेरा तेल ज़्यादा गर्म नहीं है तो मैं थोड़ा सा तेज़ कर रही हूँ गैस। फ्रेंड्स, मैं आपसे एक चीज़ और भी शेयर करने वाली हूँ कि ताकि फूले नहीं, इसलिए मैंने इनमें फोक से ऐसे होल कर दिया था। उससे क्या होगा कि ये अंदर तक अच्छे से सिकेंगे। आप ऐसे बनाने के बाद इसमें ऐसे होल भी कर दीजिएगा फोक से, तो ये आपके अंदर से क्रिस्पी हो जाएंगे और ये फूलेंगे नहीं, क्योंकि इन्हें हमें फुलाना नहीं है, इनको क्रिस्पी करना है। क्रिस्प हो जाएंगे जब ये, हमें इसी तरीके से बनाने हैं, ये फूलने नहीं चाहिए। एक और डाल देती हूँ इसमें। देखिए फ्रेंड्स, ये हमारे बन गए हैं, बिल्कुल गोल्डन ब्राउन हो गए हैं। इसी तरीके से हम अपने सारे maddur vada तल लेंगे। आप इसका साइज़ अपने हिसाब से छोटा बड़ा आप कैसे भी कर सकते हैं, बस इतना ध्यान रखिएगा कि इसे बेलते समय इसे पतला बेलना है, दूसरा बीच में होल करना है और फोक से आपको इसको थोड़ा सा होल करने हैं छोटे छोटे, जिससे ये फूले नहीं, क्योंकि हमें ये फुलाने नहीं है, सिर्फ अंदर तक क्रिस्प करने हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, ये हमारा maddur vada बिल्कुल रेडी हो गया है। तो फ्रेंड्स, आपको I hope आपको ये मेरी रेसिपी बहुत पसंद आई होगी। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और बेल आइकन को दबाना ना भूलिए। फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और अगर आपको मेरी रेसिपीज़ अच्छी लग रही हैं तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर कुछ लिखिए और लाइक का बटन भी ज़रूर दबाइए, जिससे मुझे पता चले कि आपको मेरी सभी रेसिपीज़ पसंद आ रही हैं। राधे कृष्णा।